Welcome to next exam. आज है 23 सितंबर 2022 और 23 सितंबर 2022 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊँगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन भी पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएँगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व हृदय दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 29 सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। हृदय रोगों के खिलाफ लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल 29 सितंबर को वर्ल्ड हार्ट डे मनाया जाता है। अच्छा, इसे मनाता कौन है? इसे वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन मनाता है। कौन? World heart federation. और वर्ल्ड हार्ट फेडरेशन की स्थापना कब हुई थी? 2000 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनेवा में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? फॉस्टो पेंटो। कौन है? फॉस्टो पेंटो। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, सितंबर में अब तक जितने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं सारे मैंने यहाँ पे लिख दिए हैं। आप वीडियो को पॉज करिए और सितंबर के इंपॉर्टेंट डे एक बार रिवाइज जरूर करिए। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 2021 में विदेशी पर्यटकों की संख्या कहाँ सबसे अधिक रही है? यानी कि किस राज्य में सबसे अधिक विदेशी पर्यटक आए हैं? तो महाराष्ट्र में सबसे अधिक विदेशी पर्यटक आए हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। महाराष्ट्र में 2021 में 1.26 मिलियन विदेशी पर्यटक आए हैं, तो महाराष्ट्र फर्स्ट पे है। तमिलनाडु सेकंड पे है। तमिलनाडु में 1.23 मिलियन विदेशी पर्यटक आए हैं। अब महाराष्ट्र टॉप पर है, तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। महाराष्ट्र की चीफ मिनिस्टर कौन है? एकनाथ शिंदे। और महाराष्ट्र के गवर्नर कौन है? भगत सिंह कोश्यारी। अभी महाराष्ट्र सरकार नीति आयोग जैसी एक संस्था की स्थापना करेगी। संपत्ति पूंजीकरण को डिजिटाइज करने वाला पहला राज्य महाराष्ट्र बना है।
मारबत उत्सव महाराष्ट्र के नागपुर में मनाया गया। देश की पहली electric double decker AC bus Maharashtra के मुंबई में शुरू हुई है। महाराष्ट्र सरकार ने दही हांडी को खेल का दर्जा देने की घोषणा की है। भारत ने नागपुर में सबसे लंबा डबल डेकर फ्लाईओवर बनाने का रिकॉर्ड बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के अगले अटॉर्नी जनरल के रूप में कैसे नियुक्त किया गया है? तो अभी आर वेंकट रमणी को भारत के अगले अटॉर्नी जनरल के रूप में नियुक्त किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको बताया था कि भारत के अगले अटॉर्नी जनरल बनेंगे मुकुल रोहतगी। केंद्र सरकार ने मुकुल रोहतगी को अगला अटॉर्नी जनरल बनाने का प्रपोजल दिया था, लेकिन मुकुल रोहतगी ने ये प्रपोजल रिजेक्ट कर दिया है। तो अब भारत के अगले अटॉर्नी जनरल बनेंगे आर वेंकट रमणी। ये हैं आर वेंकट रमणी। अच्छा, ये नए हमारे अटॉर्नी जनरल बनेंगे। तो प्रेजेंट टाइम पे अटॉर्नी जनरल कौन है? के के वेणुगोपाल। ये आज यानी कि 23 सितंबर को रिटायर हो रहे हैं। अच्छा, अभी स्टेसफिन ने स्वतंत्र निदेशक विजय जसुजा को बनाया है। अभी एनपीसीआई के एमडी एंड सीईओ के रूप में दिलीप असबे को नियुक्त किया गया। राष्ट्रीय सुशासन केंद्र के नए महानिदेशक के रूप में भारत लाल को नामित किया गया। भूतपूर्व सैनिक कल्याण विभाग के सचिव बने हैं विजय कुमार। सियाम के नए अध्यक्ष बने हैं विनोद अग्रवाल। और एलआईसी इंडिया लिमिटेड ने अपना सीएमडी बनाया है प्रसन्ना कुमार मोटपल्ली को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने किस राज्य के बांधवगढ़ में 20 बौद्ध गुफाओं की खोज की है? तो अभी एएसआई ने मध्य प्रदेश के बांधवगढ़ में 20 बौद्ध गुफाओं की खोज की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आपको पता है अभी मध्य प्रदेश चर्चा में रहा था, और किस लिए चर्चा में रहा था? कूनो नेशनल पार्क की वजह से। ध्यान रखना, कूनो नेशनल पार्क मध्य प्रदेश में है, यहाँ अभी चीते लाए गए हैं। अब मध्य प्रदेश, तो ये है मैप में मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की कैपिटल क्या है? भोपाल, और भोपाल में है भोजताल। मध्य प्रदेश की चीफ मिनिस्टर हैं शिवराज सिंह चौहान, और मध्य प्रदेश के गवर्नर कौन है? मंगू भाई सी पटेल। अभी अडानी ग्रीन ने मध्य प्रदेश में 325 मेगावाट की पवन ऊर्जा परियोजना शुरू की। मध्य प्रदेश का मंडला पहला आदिवासी कार्यात्मक रूप से साक्षर जिला बना है। मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना ये मध्य प्रदेश सरकार ने शुरू की। विश्व का सबसे बड़ा तैरता सौर ऊर्जा संयंत्र मध्य प्रदेश में बनाया जाएगा। अमर शहीद चंद्रशेखर की भव्य प्रतिमा अभी भोपाल में स्थापित की जाएगी।
उस टाइम के राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने भोपाल में आरोग्य मंथन कार्यक्रम का उद्घाटन किया था। अच्छा, मध्य प्रदेश में कान्हा, बांधवगढ़, माधव, संजय, पन्ना और सतपुड़ा नेशनल पार्क हैं, ये आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आईसीआरए ने वित्त वर्ष 2022-23 में भारत की जीडीपी विकास दर कितने प्रतिशत रहने का अनुमान लगाया है? तो अभी आईसीआरए ने फाइनेंस ईयर 2023 में भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 7.2% रहने का अनुमान लगाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अच्छा, कल ही मैंने आपको बताया है ओईसीडी ने भारत की जीडीपी ग्रोथ रेट 6.9% रहने का अनुमान लगाया। उससे पहले S and P global ratings ने 7.3% रहने का अनुमान लगाया था। तो ये तीनों डाटा आप याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आई रिपोर्ट के अनुसार उत्तर प्रदेश की सबसे प्रदूषित नदी कौन सी घोषित हुई है? तो उत्तर प्रदेश की हिंडन नदी अभी सबसे प्रदूषित नदी घोषित हुई है। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। सहारनपुर, मेरठ, बागपत, गाजियाबाद, नोएडा, इन सब रीजन में अभी हिंडन नदी में ई लेवल का प्रदूषण है, यानी कि ये पानी बहुत ज्यादा प्रदूषित है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ किस नदी के किनारे स्थित है? गोमती नदी के किनारे स्थित है। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश को आयुष्मान उत्कृष्ट पुरस्कार 2022 मिला है। उत्तर प्रदेश सरकार मातृभूमि योजना पोर्टल लॉन्च करेगी। उत्तर प्रदेश के वाराणसी शहर को पहली एससीओ पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी घोषित किया गया। फास्ट ट्रैक कोर्ट में पेंडिंग केसेस के मामले में उत्तर प्रदेश टॉप पर है। भारत का पहला नाइट सफारी और जैव विविधता पार्क अभी लखनऊ में बनाया जाएगा। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में खबरों में रही तमीरापानी नदी किस राज्य में स्थित है? तो तमीरापानी नदी ये तमिलनाडु में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। तमीरापानी नदी के जीर्णोद्धार की पहल की गई है, इसलिए ये खबरों में है। तो ये तमिलनाडु में है। अब तमिलनाडु में है तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। तमिलनाडु के चीफ मिनिस्टर कौन है? एम के स्टालिन। और तमिलनाडु के गवर्नर कौन है? आर एन रवि। अच्छा, अभी तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी है। तमिलनाडु सरकार ने नंजरायन टैंक को पक्षी अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया है। तमिलनाडु को अगस्त्य मलाई में अपना पांचवा हाथी रिजर्व मिला है।
तमिलनाडु सरकार ने मुख्यमंत्री नाश्ता योजना शुरू की है। तमिलनाडु ने जिला जलवायु परिवर्तन मिशन की स्थापना की। पूरे देश में मछली के उत्पादन में तमिलनाडु नंबर वन पे है। खाद्य सुरक्षा सूचकांक में तमिलनाडु टॉप पर है। अच्छा, तमिलनाडु में जलीकट्टू का आयोजन किया जाता है। आद्यपुरम त्योहार तमिलनाडु में मनाया जाता है। चित्रई उत्सव ये भी तमिलनाडु में मनाया जाता है। अच्छा, तमिलनाडु में सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व है, इसे अभी टी एक्स टू अवार्ड मिला था। इतना आप तमिलनाडु के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस बैंक ने उत्सव अभियान खुशियों का त्योहार शुरू किया है? तो अभी बैंक ऑफ बड़ौदा ने एक उत्सव अभियान खुशियों का त्योहार शुरू किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, खुशियों का त्योहार अभियान। इसके तहत बैंक अलग-अलग फैसिलिटी प्रोवाइड करेगी, लोन दर में भी छूट देगी। अब बैंक ऑफ बड़ौदा, तो बैंक ऑफ बड़ौदा की स्थापना कब हुई? 1908 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? बड़ोदरा में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? हसमुख आदिया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गुजरात में शुरू हुए छत्तीसवें राष्ट्रीय खेलों में ध्वजवाहक कौन रही है? तो अभी गुजरात में छत्तीसवें राष्ट्रीय खेल शुरू हुए हैं, इसमें उत्तर प्रदेश के 415 सदस्यीय दल की ध्वजवाहक रही हैं अन्नू रानी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं अन्नू रानी, ये जेवेलियन थ्रोअर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में उल्लेखनीय योगदान के लिए किसे सम्मानित किया गया? तो अभी संयुक्त राष्ट्र सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने में उल्लेखनीय योगदान के लिए जम्मू कश्मीर को सम्मानित किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, जम्मू कश्मीर। तो ये है मैप में जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के प्रेजेंट टाइम पे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर में श्रीनगर में लगभग तीन दशक के बाद पहला मल्टीप्लेक्स खुला है। जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल ने 120 फीट लंबा राष्ट्रीय ध्वज राष्ट्र को समर्पित किया है। जम्मू कश्मीर में ग्राम रक्षा गार्ड योजना लागू हुई है। जम्मू कश्मीर में डल झील है, बुलर झील है, दच्चीग्राम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है और doctor Salim Ali national park है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने चिपे हवाई अड्डे का नाम बैरिस्टर नाथ पाई के नाम पर करने की मंजूरी दी? तो पहले तो ये पता होना चाहिए कि चिपे हवाई अड्डा है कहाँ। तो ये महाराष्ट्र के सिंधुदुर्ग जिले में है और इस हवाई अड्डे का नाम स्वतंत्रता सेनानी और पूर्व सांसद बैरिस्टर नाथ पाई के नाम पर करने की मंजूरी दी गई। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी ने देश की पहली इलेक्ट्रिक हैचबैक कार लॉन्च की है? तो अभी टाटा ने देश की पहली इलेक्ट्रिक हैचबैक कार लॉन्च की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। टाटा ने टियागो को एवी फॉर्म में लॉन्च कर दिया है, यानी कि इलेक्ट्रिक व्हीकल की फॉर्म में टियागो गाड़ी को लॉन्च किया है। हैचबैक कार कौन सी होती है? जो नॉर्मल साइज की कार होती है, जैसे टियागो हुई, स्विफ्ट हुई, बलेनो हुई, आई टेन हुई, ये हैचबैक कार है। सेडान कौन सी होती है? आपने देखा होगा जो लंबे साइज की कार होती है, जिनमें पीछे की तरफ डिग्गी होती है, पतली सी होती है, उन्हें सेडान कहते हैं। जैसे होंडा सिटी है, हुंडई वरना है, ये सेडान कार है। आप आजकल एसयूवी टर्म बहुत सुनते होंगे, स्पेशल यूटिलिटीज व्हीकल, जो थोड़ी सी ऊंची कार होती हैं वो एसयूवी कार होती हैं। ये कार के अलग-अलग सेगमेंट हैं, जिसमें हैचबैक सेगमेंट में पहली कार इलेक्ट्रिक फॉर्म में टाटा ने लॉन्च की है और ये कार है Tiago, Tiago AV. Next question है, उज्जैन में स्थित महाकाल कॉरिडोर अब किस नाम से जाना जाएगा? तो जो महाकाल कॉरिडोर है अब इसे श्री महाकाल लोक के नाम से जाना जाएगा। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एआईएफएफ ने किस राज्य में फुटबॉल विकास योजना शुरू की है? तो ऑल इंडिया फुटबॉल फेडरेशन ने अभी अरुणाचल प्रदेश में फुटबॉल विकास योजना शुरू की। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब अरुणाचल प्रदेश, तो ये है मैप में अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के चीफ मिनिस्टर कौन है? पेमा खांडू। और अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? Brigadier B D Mishra. अभी अरुणाचल प्रदेश में कुंड लोहित नदी पर भगवान परशुराम की इक्यावन फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की जाएगी। अप्रैल 2022 में जीएसटी राजस्व संग्रह वृद्धि में अरुणाचल प्रदेश टॉप पर रहा था। होलोंगी में अभी ग्रीन फील्ड हवाई अड्डा अरुणाचल प्रदेश को मिलेगा। अर्रिनम जनजाति ये अरुणाचल प्रदेश में पाई जाती है। पक्के टाइगर रिजर्व अरुणाचल प्रदेश में है। पक्के पागा हॉर्नबिल फेस्टिवल ये भी अरुणाचल प्रदेश में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की द्वारे राशन योजना को हाई कोर्ट ने अवैध घोषित किया है? तो पश्चिम बंगाल में ये द्वारे राशन योजना 2021 में शुरू हुई थी और कोलकाता हाई कोर्ट ने इसे अब अवैध घोषित कर दिया है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 का उल्लंघन बताते हुए कोलकाता हाई कोर्ट ने इसे अवैध घोषित किया है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है।
अब पश्चिम बंगाल तो ये है मैप में पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है? कोलकाता। और कोलकाता किस नदी के किनारे स्थित है? हुगली नदी के किनारे स्थित है। पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी। पश्चिम बंगाल के अब गवर्नर हैं ला गणेशन। अच्छा, अभी भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन कोलकाता में किया जाएगा। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री भोजन शो की मेजबानी कोलकाता करेगा। एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप अभी कोलकाता में शुरू हुआ था। पश्चिम बंगाल ने विश्वविद्यालयों के कुलपति के रूप में मुख्यमंत्री को नियुक्त करने का निर्णय लिया है। पश्चिम बंगाल को शिक्षा के क्षेत्र में स्कॉच अवार्ड मिला है। इतना आप पश्चिम बंगाल के बारे में याद रखिए। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि किस राज्य की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी। तो अभी तमिलनाडु की कैबिनेट ने ऑनलाइन जुए को नियंत्रित करने की मंजूरी दी, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य में विजिट एपी अभियान शुरू हुआ है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आपसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.